आप सभी का स्वागत है और मैं दिनिश चंद्रा आप सभी का स्वागत करता हूं और आज की जो वीडियो में लेके आए वो एक्जाम से रिलेटेड है जो हर्याना गौर्मेंट हर्याना सरकार ने जो हायर एजुकेशन एंड टेकनिकल एजुकेशन डिपार्डमेंट पंचकुला हर्याना ने ये सरकुलर जारी किया है जो 13 जून को इवनिंग में रिलीज हुआ था बहुत सारे स्टूडेट को शैद इसके बारे में पूरी जानकारी पता होगी और जिन स्टूडेट्स को नहीं पता है वो इसके बारे में मैं पूरा आपको पूरी इंफोर्मेशन आपको देने वाला हुई इस वीडियो के अंदर तो जो स्टूडेंट्स न्यू हैं या जो हमारे वीवर्स न्यू हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्र कर दीजिए और साथ में जो बैल आइकन दिया है उसको आप प्रेस कर दीजिए तो आज की जो इस वीडियो में मैं आपको एजुकेशन से रिलेटेड और यूजी पीजी और यूटी डी एग्जामनेशन से रिलेटेड आपके बारे में इन्फोर्म करना चाहता हूं और इ इसे हम फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंस के लिए बहुत बड़ी खबर है कि उनके एग्जाम्स फर्स्ट जूलाई टूथाउजन टूएंटी से स्टार्ट होंगे और थर्टियत जूलाई टूथाउजन टूएंटी तक चलेंगे और जिनका रिजल्ट सेवन्थ 2020 तक डिकलियर करना होगा तो ये वाली पहली इस सर्कुलर की जो पहली इंफोर्मेशन है वो यही है कि फाइनल येर और टर्मिनल एग्जामनेशन जिसे हम फाइनल सेमेस्टर बोलते हैं उसके एग्जाम्स कंड़क्ट होंगे फर्स जूलाई 2020 से लेके 30 जूलाई 2020 जिसका रिजल्ट जो है साथ अगस्ट 2020 को दिया जाएगा आप सभी को पता है कि कोविट नाइन्टीन पैंडविक सिचुएशन में ये फैसला हाइर एग्जामने लिया है कि फाइनल येर एक के स्टूडेंट को एग्जाम देना पड़ेगा अब उसमें जो हर्याना के स्टूडे हैं उनके लिए क्या है नौन हर्याना के हैं उनके लिए क्या होगा वो सारी चीजे मैं बता जेता हूं दूसरे पॉइंट में आपको बता रहा हूं आउटसाइडर स्टूडेंट्स के लिए हाँ स्टूडेंट्स आउटसाइडर स्टूडेंट्स जो नौन हर्याना स्टू जाएगा तो अब ही तक जो है ये सेकंड पॉइंट में है कि प्रिवियस एर एक्जाम का एवरेज बेस पर उनको पर्मोट किया जाएगा या उनसे थियोटिकल या फिजिकल पेपर बाद में करवाया जाएगा तो ये सेकंड पॉइंट है थर्ड पॉइंट में हमारा आता है कि बहुत सारे student को promoted pass किया जाएगा उनको next promoted pass करने का मतलब है कि जो student first year में है या first semester में है या third semester में है या fourth semester में है उनको आगे promote करने का है वो 50% of internal assessment के base पर pass किया जाएगा और या उसके अंदर assignment plus 50% previous examination के base पर होगा ये कैसे होगा वो मैं आपको describe कर देता हूँ कि मान लो आपका paper एक paper ले लेते हैं कि 100 marks का है उसमें 20 marks का आपका internal हो गया और 80 marks का आपका theoretical हो गया तो 20 मेंसे मान लो आपको किसी college ने 18 marks दी है तो उसका 50% ले लो आप तो 9 marks हो गये फिर उसके बाद जो 80 marks की theory है उसमें आपने मान लो marks प्राप्त किये 60 तो 60 मेंसे का 50% आप लोगे 30 हो गया तो 39 marks जो हैं आपके count होंगे उसके base पे आपको second year में promote कर देंगे चेके students अब fourth point हमारा ये है कि जो first year के students है उनको internal assessment के base पर pass किया जाना है जो student first year में हैं उनको हम internal examination के base पर pass करेंगे और अगर कोई student मालो हमारे पास reappear आया हुए किसी का तो उसको हम second year में promote नहीं करेंगे और ऐसा कि इसमें लिखा हुए है कि reappear वाले students को paper देने ही होंगे फिफ्थ point में है अब practical कैसे conduct होगा तो practical examination के लिए हमारे पास ये है कि जो previous year के प्रैक्टिकल के जितने marks के average है प्रैक्टिकल के previous year के marks के average और 80% of previous year theory exam इन दोनों में जो highest marks होंगे उनको consider किया जाएगा यानि एक में मान लो किसी student के पिछले साल प्रैक्टिकल में उसके marks आए है 80% और theory में उसके marks आए हैं मान लो 400 चीक है तो जो इसमें से ज्यादा होगा उसके marks लिये जाएंगे तो यानि जो previous year के examination है और 80% theory exam previous year इन दोनों में जो highest होगा जो ज्यादा marks होंगे उसको consider करके final year वले student के practical के marks लगाए जाएंगे तो ये आपके 5 points मैंने बता दिये हैं और एक बार फिर मैं आपको repeat कर देता हूँ कि क्या क्या है इसमें पहला point हमारा ये है कि final year all terminal examination यानि final semester के exams conduct होंगे एक जुलाई से लेके और 30 जुलाई तक जिनका result 7 अगस तक declare करना होगा ये higher education और technical department हरियाना government का ये circular में mention किया है तो ये सभी universities यानि जो हरियाना की universities हैं उनके लिए काम करना पड़ेगा दूसरा point है जो student outsider है नौन हरियाना candidate है उनको जो है previous year exam के base पर pass किया जाएगा तो बहुत बड़ी जो बाहर के candidate हैं उनके लिए बहुत बड़ी राहत की ख़बर है कि उनको previous exam के base पर pass किया जाएगा ये तो हो गया हमारा बाहर के student के लेकिन इसमें college के उपर छोड़ दिया जाएगा universities के उपर छोड़ दिया है कि वो फैसला कैसे लेंगे कैसे करेंगे वो बात की बात है फिर उसके बाद मैं एक अपची तीसरा point बता रहा हूं कि पर्मोटिड जो student को पर्मोटिड पास करेंगे next class के लिए next semester के लिए उसका 50% internal assessment या assignment प्लस 50% previous year examination के base पर उनको next semester में पर्मोट कर दिया जाएगा तो इसका कैसे करना है वो मैंने आपको बता दी है बता देता हूं फिर भी example से मान लो एक subject हम ले लेते हैं और उसके 100 marks का total है 20 marks का internal हो गया तो 20 मैंसे मान लो 18 marks आपको college ने दिया तो उसका 50% कर लीजिए 9 marks आ गए फिर उसके बाद 80% 80 आपको पता है कि 80 marks का theory exam होता है 60 का half कर लो 50% कि न 30 तो यह 39 marks उसके जो है इसी के को पास माना जाएगा तो यह वाली चीज इन्होंने यह clear कि है कि assignment plus internal assignment assignment plus internal assessment के base पर इनको second year में या next semester में पर्मोट करेंगे fourth point है जो first year के student है उनको first year के student के लिए वही होगा कि assessment के base पे मैंने बताई दिया कि कैसे कैसे पास करेंगे लेकिन reappear वाले student को paper देने पड़ेंगे fifth point है हमारा practical exam अब कैसे conduct होगा तो practical exam के लिए जो भी जितने भी students है उनके पिछले साल की जितनी भी practical से हुए हैं उसकी average लेंगे या 80% of theory previous exam की दोनों मेंसे जो बड़ा होगा या जिसके marks ज्यादा होंगे उसी के ही practical exam practical marks माने जाएंगे तो ये बहुत बड़ी खबर आपके लिए मैं दे रहा हूँ ये MDU की नहीं है CRSU की नहीं है किसी university की नहीं है लेकिन ये पूरे हर्याना government ने circular ये issue किया है दूसरी चीज मैं आपको बता देता हूँ कि MDU में क्या क्या इस टाइम पर चल रहा है मैं आपको बता देता हूँ कि MDU ने सभी colleges को MDU ने सभी colleges से sitting plan और और वहां की सारे चीज़ें की विवस्था वहां की क्या facilities हैं वो सारे चीज़ नंबर of staff वगेरा capacity ये सारा चीज़े उन्होंने detail में मांगी हैं और वो detail हर college देगा क्योंकि हो सकता है कि जो exam conduct होंगे वो home exam होगा home exam का मतलब होगा कि जिस college में आप हैं पढ़ रहे हैं जो college आ का है उसी college में ही आपके exam होंगे तो ये चीज़ है दूसरी चीज़ हमारे पास जो आई है वो ये है कि हमें हर student को हमें एक college में मान लो 100 student है जितने भी हैं MDU ने सभी colleges को एक ये दे दिया है कि हमें कल तक हर student का district wise बताना है कि हर district में कितने कितने हमारे college के students हैं उसमें district कौन कौन से लिए जाएंगे रोता खो गया जजजर हो गया घुरगाओं हो गया ठीक है अमवाला ये सारे जो nine districts हैं वो बताना है प्लस ये बताना है कि डिली के student कितने हैं और कितने बाहर के student हैं ये चीज़ें हमें कल लिखकर देना है तो जो हमारे college को mail आया है व अलग करना है फिर उसके बाद meeting M.D.U. की होगी तीन चार दिन के बाद फिर decision होगा कि conduct होंगे exam या नहीं होंगे तो ये बहुत बड़ी ख़बर तो नहीं कह सकते लेकिन जो बाहर के student से non-haryana के student है उनके लिए बहुत बड़ी ख़बर खुशी की ख़बर बन सकती है वो हम जब भी circular आएगा तो उस circular को मैं जरूर आप तक पहुचाऊंगा जल्दी से पहुचाऊंगा लेकिन आप अपनी study को अभी stop ना करिए आप study करते जाएए क्योंकि कब rule होगा कब नहीं होगा हो सकता है ये भी rule आया है कि हो सकता है जो हमारे exam होने है बीएड के first year के तो वो ना करवा के उनके exam दिसंबर या जैन में करवाया जाए तो ये सारी चीजे क्या होगा कैसे होगा अभी बहुत सारी M.D.U. जो है पूरा इसके उपर circular तयार करने में